करोना को हराना है तो टिका, जरूर लगाना है, क्यूंकि करोना से बचने का यही एक मात रूपाए है वेक्सिनेशन, अधिक से अधिक लोग वेक्सिन लें, इसे लेकर जिला प्रक्रशाशन, समाजी कायकर्ता, सवनसेवी संगठधन, और सरकार सभी का फोकस इस बात को लेकर अधिक से अधिक लोगों को वैक्सिनेशन दिया जाए। हम अभी खड़े हैं मेमोरियल गुर्द्वारा का मेमोरियल में जहां आप देख रहे हैं कि सिख समाज से जुड़े लोगों को वैक्सिन देने का कारнуть किया जा रहा है। जिला प्रसासन का भी यह फोकस है कि समाजिक संगठनों के अलावा धार्मिक संगठनों के साथ कैसे समनवाय बनाकर अधिक से अधिक लोगों को वैक्सिनेट किया जाए जिला प्रसासन की ओर से लगतार या प्रयास किया जा रहा है कि अधिक से अधिक लोगों को कोरोना का वैक्सिन दिया जाए गाओं के अलावा अलग-अलग धार्मिक संगठन के लोगों से उपायूप ससीरंजन ने खुद बैठक कर उन लोगों को यह बताया और प्रेजित किया कि जादा से जादा लोग उनके समुदाय से वैक्सिन ले किया है तो वह लोग यहां आ रहे हैं और अब वैक्सिन की बारी अगर उनकी आई है या उनका डेट है तो यहां दोनों तरह का वैक्सिन देने का प्रावधान चल रहा है को वैक्सिन और को इसे मौके पर पलामु के सदर अनुमंडल पदाविकारी भी मौजूद हैं हम उन कि अचित militar करन के तहता है यहां पर में इसका आयजन किया यहां हो रहा हैं देख लोग हुंड़ा का भी साथ ले रहा है और पिछले दो दिनों से हमारे मुस्लिम समधाय के द्वारा भी टिका करन किया कि पहाडी में आज भी छोटी महसीद के पास टिका करन चल रहा है एक सबसे अधिक महां हो गया है कल वहां पहाडी को दो सब्सक्राइब हुआ था आज यहां भी उमिद है कि लगभग एक सब प फैदार आपके सामने है लोग देखले लोगों के वीढ विए फैदा क्या हो रहा है पाहलीय पाओते हैं तो है लोगों के अधिन को इसी तरह संडे को मैं रामगण जाहूंगा वहां भी हम क्रिश्ट समुझाय के दिवारा क्विंकों के फादर के सभी मैं मैं मैंने अनुर दाया को इसमें हम सामिल करें कि सभी को सामिल किया बिना ये लक्ष हासिल नहीं किया जा सकता है बेशक ये तभी संभव हो पाएगा जब सामुहिक सहभागिता सब की होगी सभी लोग मिलकर आगे आएंगे वैक्सिन लेंगे तभी हम कोरोना को जड़ से समाप्त कर पाएंगे और इस अभ्यान से जुड़े लगातार सिख समाज के लिए काम कर रहे गोलु जी भी हमारे साथ है कैसे आप लोगों ने इस बात को प्लानिंग की कैसे इन लोगों को बताया गया चार-पांद पहले DC सर ने मीटिंग बलाई थी जिसमें DC सर, S.C. सर सब को ही थे उसमें सब समुधाय के लोग शामिल थे उसमें DC सर ने सब को समझाया था कि करोना का एक ही उपाय है जिसके टीका लगा लिया जाए वैक्सिनेशन हो जाए तो सब समुधाय ने पहल शुरू की मुस्लिम समाइद ने शुरू किया है कि उन्होंने भी काफी लोगों को अपने महाँ पर कन्वेंच करे टीका लगाया तो यह आज गुरुवारा श्री गुरुसिंग सभा की तरह से खाल सा जथा ने मैं और हमारे भाई मनत वीर ने भी महनत करके आज सौ लोगों को समझाया और सौ लोग यहां पर टीका लगाने आया है और एस जो साब एस जो सर ने गाफी इसमें हम लोगों से योग दिया और दोनों वैक्सिन हमें उपलप्त कराई को वैक्सिन और कोवी शिल्ड तो दोनों टाइप के इंजेक्शन से हम मिल रहे हैं क्या यह आज ही भर है या आगे भी चलेगा इसमें चलेगा भी जैसे कि आज हमने सौ लोगों को कम सक्क्रम टार्गेट किया है उम्हें सो से है तमाम लोगों को वैक्सिनेशन किया जाए इसके लिए जिला प्रसासन के साथ समाजिक संगठन के लोग भी निरंतर सक्रिये हैं समाजिक कारेकरता के लोग लगतार सक्रिये हैं कि ज्यादा से ज्यादा लोगों को वैक्सिन दिया जाए और सिक्समुदाय से जुड़े जो म कि तीसरी लहर भी आने वाली है, जो जाहतर बच्चों पे असर करेगी, तो हमारे जो 45 प्लस के लोग हैं, जो 18 प्लस के लोग हैं, वो अगर वैक्सिन लगवा लेंगे, तो इससे बच्चों पे उनका प्रभाव कम पड़ेगा, कोरोना की जो तीसरी लहर आएगी, तो ये फा किया है, सभी समझाय के लोगों से अपील करके, कि कोरोना वैक्सिनेशन का कैम्प लगवाएं, और जादा से जादा लोगो को कोरोना का टीका दिलवाएं, वैमोरियल हॉल में लगे इस कैम्प में सिख समाच से जुड़े कई लोग वैक्सिन ले रहे हैं, और सुखद रहे हैं और वैक्सिनेशन का काम कर रहे हैं, अभी यहाँ पर वैक्सिन लेकर आई हैं, एक महिला हम इन से बात करेंगे, क्या आप कहना चाहेंगे अभी वैक्सिन कोई बड़ी चीद नहीं है, लगवानी चाहिए, जरूर लगवानी चाहिए, जब डॉक्टरों ने बनाया है, तो सही बनाया है, पबलिक के लिए ही बनाया है, जरूर लगाईए, हमने को वैक्सिन लगवा लिए है, हम चाहेंगे कि सारी महिलाएं लगवाएं, इससे कोई प्रॉबलम नहीं है, इससे घबराना बिलकुल नहीं है, बस, तो सुना आपने वैक्सिन लगवा कराई, य एक मात रुपाय है वैक्सिनेशन जितना ज्यादा से ज्यादा लोग वैक्सिनेट हो पाएंगे तब हम इस बिमारी को जड़ से दूर कर पाएंगे